दोस्तों, yes bank की बात करें तो yes bank के अंदर जबरदस्त वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है और इसके पीछे वजह की बड़े फंड हाउस जम के खरीदारी शुरू कर चुके हैं, यानी आने वाले समय yes bank में एक शानदार तेजी की संभावना बन सकती है। बहुत समय से yes bank का स्टॉक 17 के आसपास है और इसके पीछे रीजन ये था कि जो लॉक इन पीरियड के तहत तीन साल के जो शेयर लॉक थे वो धीरे धीरे बिकवाली करते, लेकिन अब वो दौर खत्म होने वाला है, बहुत जल्द यहाँ पे एक ज़बरदस्त तेजी आ सकती है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि yes bank ने एक बड़ा फैसला किया, उन्होंने Bonus शेयर जारी किए। तो क्या है पूरा मामला, उसको समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा yes bank ने एक बड़ी पार्टनरशिप भी की है। yes bank लगातार अपने बिजनेस को लेकर बहुत सारे डिसीजन ले रहे हैं, जिसका असर आने वाले समय देखने को मिल सकता है। yes bank ने अपने एनपीए से भी निपटारा पा लिया है। इसके अलावा देखें तो परफॉर्मेंस तो बहुत ज़्यादा सुधर चुकी है, डिजिटल टेक्नोलॉजी में सबसे आगे है। आप ये देख ही सकते हो यूपीआई ट्रांजैक्शन में हर तीन ट्रांजैक्शन में yes bank के माध्यम से हो रहा है, तो आप समझ ही सकते हो इसकी प्राइस बहुत कम है, क्योंकि यह स्टॉक 400 के आसपास हुआ करता है राणा कपूर के वक्त में, इस समय सिर्फ टू डिजिट में। क्या दाव लगाना चाहिए, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले अगर हम निफ्टी फिफ्टी की बात करें तो आज देख सकते हो कि ट्वेंटी थाउजेंड सेवेंटी के स्तर पे क्लोजिंग थी, जहाँ पे पॉइंट थ्री एट परसेंट की तेजी देखने को मिली। तो सुबह निगेटिव शुरुआत हुई, लेकिन बाद में क्लोजिंग काफ़ी अच्छी रही है। कुछ खरीदारी के दम पे बाजार ने आज पॉजिटिव माहौल बनाया है। निफ्टी bank की बात करें तो 45,909 के स्तर पे 398 पॉइंट की शानदार तेजी थी, यानी point eight seven percent Nifty bank में तेजी बनी। और इसके पीछे वजह रही निफ्टी पीएसयू bank, आज जबरदस्त तेजी देखने को मिली है निफ्टी सरकारी बैंकों में। 4,938 के स्तर पे 200 पॉइंट की बम्पर तेजी, यानी 4.23% दौड़ा आज निफ्टी पीएसयू bank, रिकॉर्ड तोड़ तेजी। लेकिन निफ्टी प्राइवेट bank में इतनी तेजी बड़ी नहीं थी। देख सकते हो twenty three thousand seven hundred twenty के स्तर पे मात्र वन हंड्रेड एटी वन पॉइंट की ही तेजी थी, point seven seven percent up पर निफ्टी प्राइवेट bank ने क्लोजिंग दी है और उसी हिसाब से yes bank में भी हमने तेजी आज देखी है। अब यहाँ पे yes bank की बात करें, स्टॉक की शुरुआत 17.50 पर हुई, यानी शुरुआत नेगेटिव हुई क्योंकि क्लोजिंग कल की 17.55 के आसपास थी, लेकिन इंट्राडे में 17.85 का हमने हाई भी देखा। जो लो है वो 17.30 का है। तो दिन में आप देखते हो गिरावट देखने को मिली, लेकिन जैसी बड़े फंड हाउस की जम के खरीदारी शुरू हुई, इसने पॉजिटिव क्लोजिंग दी है 17.70 पर, जहां पे मैं पॉइंट एट फाइव परसेंट की शानदार तेजी देखने को मिली। तो काफ़ी शानदार प्रदर्शन रहा है, निचले लेवल से रिकवरी देखने को मिली है, वॉल्यूम में ज़बरदस्त इजाफा है। पिछले एक महीने पहले इसका 20 करोड़ का वॉल्यूम था, 6 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले 24 करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, 8 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी और कल 35 करोड़ का ज़बरदस्त वॉल्यूम हुआ था, 10 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी और आज भी 28 करोड़ का वॉल्यूम हुआ। तो वॉल्यूम में जो इजाफा ये साबित कर रहा है कि अब बड़े फंड हाउस फिर से yes bank की तरफ लौट आए। इसकी परफॉर्मेंस अगर आप देखें 6 सितंबर को स्टॉक 18 के आसपास था, पॉइंट एट परसेंट की गिरावट हुई थी। सेवन सितंबर की बात करें स्टॉक 18.55 पर पहुंच गया, 3.1 परसेंट की शानदार तेजी के साथ में। लेकिन 8 सितंबर को स्टॉक में फिर से कुछ गिरावट हुई और स्टॉक की क्लोजिंग 18.35 के आसपास रही, 1.1 परसेंट की गिरावट हुई। 11 सितंबर को स्टॉक फिर से 18.40 के आसपास क्लोजिंग देने में कामयाब रहा, जहाँ पे 0.3 परसेंट की तेजी थी। लेकिन 12 सितंबर को कल काफ़ी बड़ी गिरावट हुई थी, स्टॉक सीधा 17.55 पर पहुंच गया। उसके पीछे वजह थी कि 4.6 परसेंट की बड़ी गिरावट हुई, लेकिन आज फिर से स्टॉक ने रिकवरी दिखा दी अच्छी खासी। अब यहाँ पे जो बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है, yes bank ने अपने एम्प्लॉयज़ के लिए Bonus शेयर जारी किए। आप देखो ये जो yes bank की जो Y B L E S O S दो हज़ार बीस की स्कीम है, इसके तहत अपने एम्प्लॉयज़ को Bonus शेयर जारी किए। तो यहाँ पे yes bank के एम्प्लॉयज़ की उनकी परफॉर्मेंस पे दम पे यहाँ पे करीब twelve lakh six thousand four hundred four equity share जारी किए, जिसकी फेस वैल्यू टू रुपीज़ है। तो टू रुपीज़ की फेस वैल्यू के शेयर दिए अपने एम्प्लॉयज़ को। और ये देख सकते हो कि लगातार yes bank अपने एम्प्लॉयज़ को उनकी परफॉर्मेंस के दम पे लगातार शेयर जारी कर रही है। और इसकी वजह से जो कंपनी के एम्प्लॉयज़ है, जो yes bank में जो काम करने वाले जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके, उनको एक मोटिवेशन मिलता है और ऐसे में वो आने वाले समय के लिए और मजबूती से कामकाज को लेकर आगे बढ़ सकते हैं। और इसीलिए हर bank आप देखें तो या फिर दूसरी बड़ी कंपनियां वो अपने एम्प्लॉयज़ को Bonus शेयर जारी करते हैं। अब लोगों को भी इच्छा है कि yes bank आने वाले समय Bonus दे, लेकिन अभी उस स्थिति में yes bank नहीं पहुंची है कि वो Bonus दे। आने वाले समय जरूर Bonus देगी और उसका हमें इंतजार रहेगा। अब यहाँ पे एक बड़ी गुड न्यूज और है, yes bank ने आप देखें तो वो बजाज फिनसर्व के साथ में एक पार्टनरशिप की है। अब ये देख सकते हो कि बजाज ग्रुप की ये जो सब्सिडीज कंपनी है बजाज फिनसर्व और yes bank दोनों पार्टनरशिप में जुड़े हैं। और इसका जो मेन जो मकसद है कि अपने जो क्लाइंट है उनको देख सकते हो कि एफडी के ऊपर काफ़ी शानदार इंटरेस्ट रेट प्रोवाइड करना, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर उनकी तरफ आए। तो 7.75 परसेंट से लेके 8.25 परसेंट का शानदार यहाँ पे यहाँ पे इंटरेस्ट एफडी पे प्रोवाइड करेगी। और यहाँ पे देख सकते हो इसके लिए yes bank के साथ में पार्टनरशिप किया बजाज फिनसर्व ने। तो इस पार्टनरशिप के तहत देखें तो जो सबसे बड़ी बात है कि शानदार अट्रैक्टिव इंटरेस्ट रेट मिलने वाली है एफडी के ऊपर। और ये जो एडिशनल इंटरेस्ट रेट जो है ये पॉइंट सेवन फाइव परसेंट के आसपास की सीनियर सिटीजन के लिए उसको एक्स्ट्रा दी जाएगी, जो भी सीनियर सिटीजन है। इसके अलावा जीरो पेनल्टी है प्री मेच्योर विड्रावल के ऊपर, यानी अगर सीनियर सिटीजन समय से पहले विड्रॉ कर लेते हैं तो उनको किसी प्रकार की पेनल्टी नहीं लगेगी, उससे उनको बचाया गया है, ये बड़ी बात है। इसके अलावा जो एफ डी टेन ईयर है वो सेवन डेज से लेकर टेन ईयर तक के लिए है। और अलग-अलग इन्वेस्टर के लिए अलग-अलग यहाँ पे ऑप्शन रखे गए, अब उनको अलग-अलग ऑफर पेश किए गए। इसके अलावा ऑटो रिन्यूअल फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जा रही है। यहाँ पे जो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि जो टोटल एफडी है उसका 90 परसेंट यहाँ पे लोन के रूप में अमाउंट वापस कोई भी जो कस्टमर है वो ले सकते हैं। दूसरी तरफ देखें तो जो सबसे बड़ी बात है कि ज़्यादा आपको डॉक्यूमेंट देने की जरूरत नहीं है और बहुत जल्द ऑनलाइन प्रोसेस से आप इस पूरी फैसिलिटीज़ को पा सकते हैं। कुल मिला के देखें तो ये जो फैसला है yes bank और बजाज फिनसर्व दोनों के लिए काफ़ी शानदार रहने वाला है और इससे yes bank के कारोबार में वृद्धि होगी।
अब यहाँ पे चलते हैं कुछ बड़ी डील की तरफ, जिसकी वजह से आज देख सकते हो कि लग रहा है कि अब yes bank आने वाले समय कमाल करेगा। तो सुबह दस बजकर दस मिनट पर सेवनटीन पॉइंट फाइव जीरो की प्राइस से थर्टी लाख सिक्सटी थाउजेंड शेयरों की शानदार खरीदारी हुई। फिर ग्यारह बजकर चौंतीस मिनट पर सेवनटीन पॉइंट सिक्स फाइव की प्राइस से twenty two lakh seventy six thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। फिर ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर सेवेंटी पॉइंट सिक्स जीरो की प्राइस से fifty nine lakh forty six thousand शेयरों की एक बम्पर खरीदारी हुई। उसके बाद बारह बजकर तीन मिनट पर सेवेंटी पॉइंट सिक्स जीरो की प्राइस से twenty nine lakh forty seven thousand शेयरों की बड़ी खरीदारी हुई। फिर बारह बजकर दस मिनट पर सेवनटीन पॉइंट सिक्स जीरो की प्राइस से ही थर्टी लाख शेयरों की एक ज़बरदस्त खरीदारी और हुई। उसके बाद एक बजकर छः मिनट पर सेवनटीन पॉइंट सिक्स जीरो की प्राइस से twenty eight lakh eighty three thousand शेयरों की एक बम्पर खरीदारी और हुई। उसके बाद अगर आप देखें तो दो बजकर दो मिनट पर सेवनटीन पॉइंट सेवन जीरो की प्राइस से twenty four lakh forty five thousand शेयरों की एक ज़बरदस्त खरीदारी और हुई, यानी आज बड़े फंड हाउस ने जम के खरीदारी की है। उसके बाद दो बजकर तीस मिनट पर सेवनटीन पॉइंट सेवन फाइव की प्राइस से एक sixty five lakh six thousand शेयरों की एक बड़ी प्रॉफिट बुकिंग हुई है, या इसको कह सकते हैं बिकवाली हुई है। और इस वजह से जो तेजी बन रही थी उसमें थोड़ा सा ब्रेक जरूर लगा, लेकिन उसके बाद दो बजकर चौंतीस मिनट पर फिर से सेवनटीन पॉइंट सेवन जीरो की प्राइस से थर्टी लाख शेयरों की एक बड़ी खरीदारी हुई और उसके बाद तीन बजकर सात मिनट पर सेवनटीन पॉइंट सिक्स फाइव की प्राइस से thirty five lakh ninety thousand शेयरों की एक ज़बरदस्त खरीदारी हुई। तो आप आज की डील से समझ सकते हो सिर्फ एक बिकवाली है, बाकी सारे के सारे बड़े फंड हाउस की जम के खरीदारी है। और जिस तरह से बड़े फंड हाउस अब एक्टिव हो चुके हैं, yes bank के दौड़ने का वक्त आ चुका है। तो जो इन्वेस्टर अभी तक yes bank में इन्वेस्टमेंट नहीं किए हो उनके लिए बहुत अच्छा मौका है, सेवनटीन के आसपास खरीदारी करें। आने वाले समय ये स्टॉक अपनी पुरानी हाई को टच करने की पोटेंशियल रखता है, यानी ये आने वाले समय में फोर हंड्रेड के टारगेट को दिखा सकता है, क्योंकि yes bank अब मजबूत हो चुकी है। और आप देख सकते हो कि जो लॉक इन पीरियड के तहत बहुत भारी मात्रा में शेयर थे वो भी अब उन लोगों ने अपना प्रॉफिट बुक कर लिया धीरे धीरे। तो यहाँ पे जैसे तेजी बनेगी तो ये एक तरफा दौड़ने वाला स्टॉक है, क्योंकि yes bank ने बहुत कुछ अचीव किया इस दौरान। और ऐसे में अगर आप देखें तो yes bank में तेजी डेफिनेटली आ सकती है। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत अच्छा मौका है, खरीदारी आपको कर लेनी चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.